Hello everyone, welcome you all at lokesh sir unlimited study zone. आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं यहाँ पर परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। प्रैक्टिस टाइम है ये, तो आइए स्टार्ट करते हैं permutation and combination which is important for all of the examination. ये लगभग सभी परीक्षाओं में पूछा जाता है, चाहे वो KVS हो, NVS हो, JE हो, NDA हो, TGT, PGT और बाकी भी जितने टेट एग्जामिनेशंस होते हैं सब में ये बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। तो आइए दोस्तों स्टार्ट करेंगे परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन के कुछ बेहतरीन क्वेश्चन, देखेंगे उनके कंसेप्ट्स। <clears throat> ओके, तो देखिए सबसे पहला यहाँ पर क्वेश्चन आपके सामने आया हुआ है। क्या कह रहा है ये question? How many 5 digit telephone number can be constructed using digit 0 to 9 if each number start with 67 and no digit appear more than once? तो चलिए करते हैं इस क्वेश्चन को सॉल्व। कह रहा है कि 5 डिजिट के कितने टेलीफोन नंबर बनाओगे जिसमें कि 67 से स्टार्ट होगा। तो भाई 6 और 7 की प्लेस तो फिक्स कर दो। ओके, टोटल आपके पास कितने डिजिट नंबर थे? टोटल आपके पास थे 0 से लेके 9, मतलब कि 10 डिजिट थे। 10 डिजिट में 2 तो फिक्स हो गए, बचे आपके पास कितने? 8। अब 8 में से 1 2 3 यहाँ पर आपको करना है। 8 में से 3 नंबर परमुटेट कराने हैं। So you have the total ways eight P three, eight P three. तो एट पी थ्री को कैसे सॉल्व करते हैं? Eight into seven into six. So you having the answer 336। Done. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये बहुत ही वर्सेटाइल क्वेश्चन है, फेमस क्वेश्चन है। Given 5 flag of the different colour, how many different signal can you generated if each signal required use of 2 flag one below the other. अगर 2 फ्लैग का इस्तेमाल करके कितने सिग्नल बना सकते हो भाई? 5 4 ज़ा 20 होना चाहिए इसका आंसर, बिल्कुल है भी। ओके, because first strip में आप पहले जगह में 5 फ्लैग्स इस्तेमाल कर सकते हो, दूसरे में flag 4, total 4। So you having the answer total equal to 20 flags. Moving to the next question is very much speed is the product of the any r consecutive natural number is always divisible by. भाई r consecutive natural number का जो प्रोडक्ट होगा वो किससे डिविजिबल होगा? R natural number का, r consecutive natural number का product, obviously r consecutive natural number का प्रोडक्ट क्या होगा? फैक्टोरियल r, और फैक्टोरियल r factorial r से ही तो डिवाइड होगा। Okay, always divisible by factorial r। <clears throat> Okay, और बाकी चीज़ों से डिवाइड नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि फैक्टोरियल are को अगर आप आर की पावर 2 से करोगे तो एक आर तो कैंसिल हो जाएगा, बट अपॉन में एक आर बच जाएगा। अगर आप आर की पावर एन से करोगे तो एक आर तो कैंसिल हो जाएगा, बट आपके पास अपॉन में आर की पावर एन माइनस वन बचेगा। तो इसका बेस्ट आंसर क्या है? C. Yes, done. Best answer मैंने सी बोल दिया क्या? अरे भाई बेस्ट आंसर सी नहीं है, बेस्ट आंसर ए है। देख रहे हो ऑप्शन ए पे लगाया हूँ, बोल रहा हूँ सी, सो सॉरी। अगला क्वेश्चन देखिए, 1 अपॉन फैक्टोरियल 6 7 8, तो एक्स की वैल्यू, भाई बच्चों वाला क्वेश्चन है, क्या बचाया जाए देख लो आप लोग। 6 7 8 है तो इसको यहाँ भी 6 बनाओ, यहाँ भी 6 बनाओ, यहाँ भी 6 बनाओ, कर लेना इसको सॉल्व, इसमें कुछ है ही नहीं बताने जैसा।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, कह रहा है if two n P n minus one upon two n minus one P n equals to three should five, तो एन की वैल्यू आपको सॉल्व करनी है। क्या करना पड़ेगा, थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ेगी। टू एन पी, चलो भाई सॉल्व कर देते हैं, two n plus one P n minus one. तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे, फैक्टोरियल का formula, factorial n upon factorial n minus r. तो two n plus one minus n minus one, तो टू एन से एन गया, एन बचेगा और वन से वन गया, खेल खत्म, कुछ नहीं। इक्वल्स टू, सॉरी अपॉन में भी तो है, अपॉन में two n minus one factorial, okay, divided by n, so two n minus n minus one, तो कितना बच गया, n minus one equals to three upon five की वैल्यू दे रखी। देखो काटा कुटी करते हैं, क्या हो सकता है, देखो ऊपर एन है, सो ऊपर टू एन प्लस वन है, तो टू एन प्लस वन को यदि मैं ब्रेक करूँ, so two n plus one into two n में ब्रेक होगा और फिर इसके बाद टू एन माइनस वन हो जाएगा, डिवाइडेड बाई फैक्टोरियल एन, जो सबसे नीचे वो सबसे ऊपर, factorial n minus one, and यहाँ पे आएगा factorial two n minus one. ये देखो इससे मैंने इसको कैंसिल कर दिया, इक्वल में कितना चल रहा है, थ्री अपॉन फाइव। अब यहाँ भी देखो एन है, फैक्टोरियल एन को मैं factorial n into n minus one लिखूंगा, जिससे ये कैंसिल हो जाएगा और एन से एन कैंसिल हो गया। ओके चलो भाई, तो टू टू ज़ा कितना हो गया, four n plus two equal to three upon five. So four n equals to three upon five minus two. ओ भाई माइनस में आ रहा answer, wait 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 wait, minus में तो आंसर कभी नहीं आना चाहिए है, माइनस में आंसर कैसे आ जाएगा, मतलब हमसे कहीं ना कहीं कोई मिस्टेक हुई है। एक बार इस क्वेश्चन को इत्मीनान से हमें सॉल्व करना पड़ेगा, तब आंसर आ जाएगा। इतना कुछ कठिन क्वेश्चन नहीं है, मगर कह रहे हैं ना कि जल्दी स्पीड में एक्सीडेंट्स होते हैं, तो बस वही यहाँ पे हो गया है। तो थोड़ा सा बस मुझे समय दीजिए आप लोग, इसको मैं सॉल्व कर देता हूँ। ओके, तो देखिए दोस्तों यहाँ पर इस क्वेश्चन को मैंने दो तीन बार किया है, एक बार फिर से टैली कर लेता हूँ कि कोई गलती तो नहीं करी है। देखिए आप लोग भी साथ में देखें। So two n plus one factorial n upon factorial n minus r, तो two n plus one minus n minus minus plus हो गया। ओके, सो यहाँ पे जो गलती हो रही है ये माइनस माइनस प्लस हो चुका है, इस वजह से यहाँ पे मिस्टेक हो रही है। चलिए तो अब इसको फाइनली हम सही कर देते हैं आपके लिए, बस थोड़ा सा संयम बना के चलें प्लीज़। देखिए तो यहाँ पे क्या है, two n plus one upon P n minus one है, तो two n plus one minus n minus one, देखिए टू एन प्लस वन और माइनस का एन और माइनस माइनस कितना हो जाएगा, प्लस वन हो जाएगा। तो यहाँ से टू एन में से एन गया, तो ये अपने पास कितना आ गया, अपने पास आ गया है factorial n plus two. Okay, क्योंकि फैक्टोरियल एन माइनस आर हुआ करता है, तो नीचे कितना आ चुका है, टू एन से एन गया, factorial n plus two divided by two n minus one P n. तो two n minus factorial n ऊपर कितना आएगा, ऊपर आएगा टू एन माइनस वन और P n n minus r, मतलब ऊपर वाले में से नीचे वाले को, तो टू एन में से एन माइनस हो गया, तो कितना बच गया भाई साहब आपके पास, two n minus one n minus r किया ना, तो टू एन माइनस वन और माइनस का एन, तो आपके पास फाइनली बच गया कितना, एन माइनस वन। चलिए आइए अब इनको हम सिस्टमेटिक करके लिख देते हैं और सॉल्व करते हैं। यहाँ पे जो वैल्यू दी गई है यहाँ पे इस रेशियो की वैल्यू किसके इक्वल दी गई है, इस रेशियो की वैल्यू हमारे पास थ्री रेशियो फाइव के इक्वल दी गई है। ठीक है, जल्दबाजी में मिस प्लस माइनस की मिस्टेक बहुत ऑब्वियस होती हैं, हो जाती हैं, इनका ध्यान रखेंगे प्लीज़। चलिए, तो यहाँ पे जो हमें वैल्यू दी गई कितनी दी गई, थ्री रेशियो फाइव। चलिए अब इसको अरेंज करते हैं। तो ऊपर टू एन प्लस वन है और यदि मैं टू एन प्लस वन को ब्रेक करता हूँ तो देखिए टू एन प्लस वन सबसे पहले, फिर इसके बाद है टू एन और फिर इसके बाद कितना आएगा, फिर इसके बाद आएगा factorial two n minus one. ये कर सकता हूँ मैं। अपॉन में देखिए एन प्लस टू है और मुझे कहाँ जाना है, एन माइनस वन के प्लस, तो एन प्लस टू को मैं एन प्लस टू, फिर इसके बाद कितना आएगा एन प्लस वन, फिर इसके बाद एन आएगा और फाइनली आएगा क्या, फैक्टोरियल एन माइनस वन। अब देखिए ऊपर फैक्टोरियल एन माइनस वन को ले आइए और नीचे किसको ले आइए, factorial two n minus one को, इक्वल टू कितना आ रहा है थ्री अपॉन फाइव। तो टू एन माइनस वन से two n minus one cancel, n minus one से n minus one cancel, okay, और, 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 और एन से एन कैंसिल। ठीक है, तो आपके पास क्या बच चुका है, ऊपर आपके पास बच चुका है टू एन प्लस वन और नीचे बच चुका है n plus two into n plus one. Okay, two n plus one और ऊपर टू भी बचा हुआ है ना, हाँ तो ऊपर टू भी बचा हुआ है, इक्वल्स टू आपके पास कितना है थ्री बाई फाइव। चलिए अब एन की ऐसी वैल्यू डाली ऑप्शंस में से कि ये सेटिस्फाई हो जाए, तो चार ऑप्शन दिए गए हैं, तो देखिए ऊपर थ्री बड़ा छोटा सा है, हम्म, तो मैं क्या करता हूँ एन की वैल्यू वन डालता हूँ, तो एन की वैल्यू वन डालता हूँ, देखिए टू वन जा टू प्लस वन कितना हो गया थ्री मल्टीप्लाई बाई टू, और नीचे कितना हो जाएगा वन डालने पर देखिए ऊपर तो ठीक है, नीचे हमें फाइव चाहिए, थ्री अपॉन फाइव, तो थ्री अपॉन फाइव जो है हमारा कैसे आएगा, कुछ छूट गया क्या, एन प्लस टू है, एन प्लस वन है। चलिए करके देखते हैं फिलहाल। तो देखते हैं यदि यहाँ पे देखते हैं एन की वैल्यू हम डालते हैं, तो एन की वैल्यू डाली मैंने कितनी, वन डाली ना, तो वन प्लस टू कितना हो गया three, and, uh, one plus one कितना हो गया टू। तो इस तरीके से ये वैल्यू तो हमारे पास नहीं आ रही है, थ्री अपॉन फाइव हमारे पास नहीं आ रहा, मतलब ऑप्शन हमारे पास फोर नहीं होना चाहिए। वेट वेट वेट, और ऑप्शन फिफ्थ का आंसर वन ही आ रहा है, मतलब एन की वैल्यू वन आ रही सॉल्व करने पर। ओके, देखिए दोस्तों, तो गलती क्या हो रही थी हमसे, हमारे पास ऑप्शन में फिफ्थ का ऑप्शन नंबर वन है और हम आंसर को एज अ वन एन की वैल्यू वन कंसीडर कर रहे थे, इस वजह से आंसर हमारा गलत हो रहा था, जबकि ऑप्शन वन दिया है और ऑप्शन वन में जो वैल्यू है बिल्कुल फोर आ रही है और फोर हमारा आंसर देखिए अब फाइनली मैच हो रहा है। तो देखिए एक बार फिर से मैं बता देता हूँ आपको कैसे करना है। Two n plus one upon n minus one है, सो टू एफ इसको हम डिवाइड करके रेशियो दिया गया है तो इसको सिंपल ओपन करते हैं, two n plus one upon factorial. देखो एन पी आर का जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, factorial n upon factorial n minus r, तो ये मैंने लगा दिया है। Two n plus one upon factorial two n plus one minus n minus minus plus हो गया, और यदि नीचे से देखा जाए तो पलट करके नीचे लगेगा टू एन माइनस वन और factorial two n minus one minus n. तो इस तरीके से ये two n plus one break करूंगा, two n plus one into two n into two n minus one, और टू एन में से एन का कितना बचा, एन, तो ये बच गया मेरे पास कितना, N plus two. N plus two को मैं ब्रेक करूंगा तो N plus two, N plus one, N और एन माइनस वन में ब्रेक हो गया। और ऊपर ही वाला जो ब्रेक होगा देखिए तो किसमें ब्रेक होगा, एन माइनस वन में और नीचे two N minus one. Two N minus one से टू एन माइनस वन को कैंसिल कर दीजिए, एन माइनस वन से एन माइनस वन को कैंसिल कर दीजिए। आपके पास क्या आ गया देखिए, आपके पास आ गया है टू एन प्लस वन, ऊपर टू एन है, एन से एन को ब्रेक कर दीजिए तो two into two N plus one, N plus two into N plus one equal to three upon five. Two को नीचे जान लीजिए तो क्या बन जाएगा, थ्री अपॉन टेन। अब ऑप्शन से सबसे पहले एन की वैल्यू फोर पुट करते हैं तो टू फोर जा एट, एट प्लस वन कितना हो गया, नाइन। ओके, then इसके बाद एन प्लस टू तो कितना है, एन के फोर प्लस टू कितना हो जाएगा, six multiply by four plus one कितना हो गया, फाइव। काटिए थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री टू ज़ा सिक्स, तो थ्री अपॉन कितना आ गया, ten. So correct three upon ten ही सपोर्ट कर रहा है, और कौन सपोर्ट कर रहा है, ऑप्शन नंबर वन सपोर्ट कर रहा है, और ऑप्शन नंबर वन में एन की वैल्यू कितनी है, फोर। तो सो सिंपल क्वेश्चन, इसमें थोड़ा सा डिस्ट्रैक्ट हो गए अपन, तो इस वजह से थोड़ी सी प्रॉब्लम फील हुई, सॉरी फॉर that. चलिए आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा है the total of nine digit number which have all different digits, तो आठ सारे डिजिट डिफरेंट होने चाहिए। तो देखिए टोटल नाइन डिजिट नंबर बनाने हैं, तो देखिए यहाँ पर जीरो नहीं आ सकता, इसलिए टोटल इस प्लेस के लिए कितने कंटेंडर हैं, नौ कंटेंडर हैं, एंड बाकी के एट प्लेसेस बन चुके हैं। वहाँ पे देखिए नौ डिजिट, क्योंकि इंक्लूडिंग जीरो है तो नाइन डिजिट एट डिजिट इस तरीके से टोटल यहाँ पे कितने आ सकते हैं, फैक्टोरियल नाइन। तो टोटल आंसर कितना होगा, nine multiply by factorial nine. Correct answer is three. Okay, moving to the next question, देखिए कह रहा है the number of the different four digit number that can be form with the digit two three four seven and using each digit once. तो हर एक बार में एक डिजिट को यूज़ करना है, तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। टोटल आंसर ट्वेंटी फोर आएगा because factorial four simple concept लग जाएगा। फर्स्ट प्लेस में फोर कंटेंडर, सेकंड में थ्री, then to on then one, तो टोटल आंसर इसका कितना होगा, ट्वेंटी फोर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन कह रहा है in how many ways can the letter of the permutation can be arrange if the word start with the P and end with the S. मतलब पी को आप स्टार्ट करना है और एस को आपको एंड करना है, तो टोटल वर्ड बीच में कितने, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस। ओके, तो मतलब दस डिजिट्स की आपको PERMUTATIONS लगानी है। अब देखिए कि रिपीट कितने हो रहे हैं, तो टोटल टेन डिजिट्स हैं और जिसमें आपके पास में ई जो है, यहाँ पे देखो दो बार कौन है, टी है। ओके, तो factorial ten upon factorial two इसका आंसर आएगा। ये देख लीजिए, correct answer equals to factorial ten upon factorial two, because P fix कर दिया, एस फिक्स कर दिया, बीच के सारे नंबर्स को शफल करेंगे। So there are total ten factorial ways and on them two are repeating, so there will be answer factorial ten upon factorial two. Next question is question number nine. The number of permutation taking all the letter keeping the vowels of the word combine in odd places. तो देखिए कंबाइन में कितने वॉवेल्स हैं, ये वॉवेल है, ये वॉवेल है और ये वॉवेल है। आपके पास थ्री वॉवेल्स हैं और थ्री वॉवेल्स को आपको किस प्लेसेस में रखना है, ऑड प्लेसेस में। A one two three four five six seven, तो टोटल सेवन प्लेसेस है जिसमें चार प्लेस आपके वॉवेल के हैं। ओके, तो चार प्लेस में आपको थ्री को वॉवेल्स को कम परमुटेट करना है, तो चार प्लेस में थ्री वॉवेल्स परमुटेट कैसे करेंगे, फोर पी थ्री।
ओके, टोटल आपके पास कितने डिजिट थे? One two three four five six seven, seven places आपके पास में, one two three four five six seven, तो सेवन में तीन वॉवेल्स हो गए हैं। अब आपके पास बचे कितने? फोर प्लेसेस बच चुके हैं और फोर प्लेसेस में आपके पास फोर डिजिट्स आएंगे। ओके, देखिए क्योंकि तीन को ऑक्यूपाई कर लिया है और फोर प्लेसेस में फोर डिजिट, तो फोर पी फोर। चलिए तो सॉल्व करते हैं। फोर पी थ्री कितना होगा? देखिए four into three into two and four P four that is equal to factorial four, जो कि होता है ट्वेंटी फोर। फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व टू ज़ा कितना twenty four, so twenty four into twenty four that is equal to five seventy six. Answer होना चाहिए फोर, जो कि बिल्कुल करेक्ट है। Okay, so this was done. Okay, next question की तरफ चलते हैं। देखिए if the letters of the word Rachit are arrange in all possible ways listed in a dictionary then what is the rank of the word Rachit. आपको रचित वर्ड की रैंक बतानी है। तो देखिए सबसे पहले यहाँ पे लेटर किससे शुरू होंगे? डिक्शनरी के अकॉर्डिंग ए से शुरू होंगे। इसके बाद में आपके पास लेटर जो होंगे ए के बाद सी से शुरू होंगे। ओके, सी के बाद देखिए A B C D E F G H I, I से शुरू होंगे। ओके, एच सॉरी एच आएगा पहले, फिर आई से शुरू होंगे एंड फिर J K L M N O P कुछ नहीं है, फिर सीधे किससे शुरू होंगे? आर से। तो देखिए यहाँ पे बहुत ही सिंपल क्वेश्चन दे दिया, एकदम प्लेन टाइप का क्वेश्चन दे दिया है। देखिए आ, ए अगर फिक्स कर दोगे ए प्लेस को तो one two three four five, five digit है, तो मतलब पहले ए के बाद कितने लेटर्स आएंगे? फैक्टोरियल फाइव। ओके, मतलब कि वन ट्वेंटी। इसी तरीके से सी के बाद कितने होंगे? वन ट्वेंटी। इसके बाद एच के बाद कितने होंगे? वन ट्वेंटी। इसके बाद भी कितने होंगे? वन ट्वेंटी। अब आर के बाद निकालना है तो आर के बाद पहला लेटर आएगा ए, फिर सी, फिर, ए, फिर आई आएगा, क्योंकि आई पहले आता नहीं, एच आएगा, एच आएगा, फिर आई आएगा, फिर टी आएगा। अरे ये तो बहुत ही मज़ेदार क्वेश्चन हो गया। तो देखिए अपने पास टोटल चार सौ अस्सी लेटर तो ये हो गया फोर एट्टी। Then इसके बाद ये कौन सा लेटर जाएगा? अगला लेटर, मतलब टोटल जो रैंक आ रही है रचित की वो कितनी आ रही है? फोर एट्टी वन। मज़ेदार क्वेश्चन है, बहुत प्यारा क्वेश्चन है। ओके, सो आंसर करेक्ट हो गया इसका कितना? फोर एट्टी वन। देखिए करने का तरीका भी है, फैक्टोरियल फाइव के चार सेट्स बने हैं और उसमें वन ऐड कर दिया तो टोटल इक्वल टू फोर एट्टी one. चलिए आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। <clears throat> Uh, कह रहा the number of ways in which five boys and five girls can be seated for a photograph such that no girls can sit next to each other. मतलब ऐसे आपको कॉम्बिनेशंस लगाने हैं, पता करने हैं ऐसे PERMUTATIONS की जिसमें, अ, आप पांच लड़कियां और पांच लड़कों को इकट्ठा बैठा रहे हैं, और याद रहे कि के, किसी भी केस में जो है दो लड़कियां साथ में ना बैठें। तो इस चीज़ को यहाँ पे महसूस करिए। देखिए कि यहाँ पर टोटल कितने लोग हैं, दस बच्चे हैं। Okay, total the number of five ways in which five boys and five girls can be seated for a photograph so that no two girls sit next to each other. मतलब आपको वो कॉम्बिनेशन निकालना है जिसमें कि कोई भी गर्ल्स एक साथ नहीं बैठेंगी। ओके, कोई भी गर्ल्स आपको एक साथ नहीं बैठेंगी। सो देखिए इसका आंसर वन वैसे दे रहा है, मैं आपको इसको पूरा सॉल्व कर देता हूँ किस तरीके से होगा इसका आंसर। देखिए आपके पास सबसे पहले पांच बॉयज़ हैं, पांच गर्ल्स हैं, तो आप पहले बॉयज़ को बिठा लीजिए। तो देखिए बॉयज़ वन टू थ्री फोर और ये फाइव, पाँच बॉयज़ हो चुके हैं। ओके, और पाँच बॉयज़ के बाजू में देखिए one two three four five six, मतलब छः प्लेस बन चुके हैं। अगर लड़कियाँ इन प्लेसेस में आ जाए क्रॉस की जगह पे तो कभी भी दो लड़कियाँ नहीं आ पाएँगी आजू बाजू। तो देखिए लड़कियों के लिए कितनी लड़कियाँ हैं, छः लड़कियाँ हैं, और छः लड़कियों के लिए कितने, सॉरी छः प्लेसेस हैं, छः प्लेसेस में मुझे कितनी लड़कियों को ऑक्यूपाई कराना है, पाँच को, तो six P five, six P five. अब बच गए कितने, पाँच बचे, तो पाँच लड़कों के लिए कितने प्लेस हैं, फाइव पी फाइव, तो six P five equal to होता है कितना, six P five equal to factorial six ही होता है, और five P five factorial five ही होता है। तो इसका करेक्ट आंसर आएगा कितना, factorial six into factorial five. Correct answer है आपका एलेवेंथ का ए। डन। अगला क्वेश्चन है देखिए, all permutation of the letter of the word again and arrange in directionary then the, आपको बताना है कि फिफ्टियथ वर्ड, आपको पचासवां वर्ड बताना है। तो ये तो क्लास ट्वेल्थ का क्वेश्चन है और क्लास ट्वेल्थ में आपको याद होगा इसका आंसर नैग आता है, N A A I G. Okay, तो ये तो याद हो चुका है। कह रहा है कि पचासवां वर्ड क्या होगा, तो इसका आंसर जो होता है N A A I G, nag हुआ करता है। ये तो मुझे याद ही हो गया, इतना ज़्यादा इसको मैंने बच्चों को लगवाया है कि ये उसका क्वेश्चन याद हो गया है। अगेन के जो कॉम्बिनेशंस बनते हैं, जो सॉरी डिक्शनरी में वर्ड्स बनते हैं, तो जो पचासवां वर्ड होता है वो कितना होता है, नैग होता है। चलिए अगला क्वेश्चन चलते हैं। क्वेश्चन देखिए, अगला question thirty, twenty person invited for a party, in how many different ways can they and the host can be seated circular table so that two particular person are to be seated on either side of the host. भाई मजेदार क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, बीस लोग पार्टी में आए हैं और एक होस्ट है। ओके, बीस लोग पार्टी में आए हैं और एक होस्ट है और वो लोग सर्कुलर टेबल में बैठे हुए हैं, ठीक है ना। वो लोग किस टेबल में बैठे हुए हैं, सर्कुलर टेबल में बैठे हुए हैं। They can, अब कह रहा है यहाँ पे कि how many ways, different ways and they host can be seated circular table so two particular persons are to be seated either side of the host. मतलब दो बंदे हैं, जैसे ये टेबल है तो ये पर्टिकुलरली दो बंदे जो हैं होस्ट के आजू और बाजू बैठे हुए हैं। आपको बताना है कि कितने तरीके हो सकते हैं कि ये लोग बैठ जाएँ। देखो बच्चों कैसे करेंगे आप लोग टोटल इस तरीके को। आ, आपके पास में टोटल कितने लोग हैं, बीस लोग हैं। ओके, देखिए यहाँ पे आपके पास में टोटल कितने लोग हैं, बीस लोग हैं। बीस में से ये तीन की जोड़ी बना लो। <clears throat> Okay, देखो भाई साहब, बीस में से ये तीन की आपने क्या बना ली, जोड़ी बना ली, ठीक है। बीस में से आपने ये तीन की जोड़ी बना ली है। आपके पास कैसी टेबल है, सर्कुलर टेबल है। बीस में से आपने इस तीन की जोड़ी बना ली है। अब आपके पास में टोटल कितने हो गए, आपके पास में यहाँ कितने हो गए, सत्रह लोग हो गए। ओके, यहाँ कितने लोग हो गए हैं, सत्रह लोग हो चुके हैं। अब सत्रह और ये एक, ये बॉस के साथ सत्रह और ये एक कितना हो गया, अठारह। ओके, सो आपके पास टोटल कितने हो गए, एटीन हो गए हैं। आपके पास टोटल कितने हो गए, एटीन। अब बॉस के साथ जो बैठे हुए हैं दो बंदे, ये इधर उधर आ सकते हैं। सो एटीन इंटू फैक्टोरियल टू, तो इसका करेक्ट आंसर कितना आएगा, factorial two multiply by factorial eighteen, sorry यहाँ पे मैं फैक्टोरियल लगाना भूल गया था। तो factorial two multiply by factorial eighteen, ये बहुत प्यारा क्वेश्चन है, इसको नोट कर लीजिए।
So correct answer कितना होगा? Factorial 18 multiply by factorial 2। Okay, so the next question देखते हैं। देखिए यहाँ पे question, the number of the ways in which seven person can arrange in a round table if two particular person may not sit together. बहुत अच्छा क्वेश्चन। देखिए दो पर्टिकुलर पर्सन को हमको साथ में नहीं बैठने देना, तो मतलब टोटल कॉम्बिनेशन कितनी बन गई यहाँ पर, पाँच प्लस दो की बनाई है इस तरीके से। तो पहले पाँच लोगों को एक राउंडेड टेबल में बिठा दीजिए, पाँच लोगों को एक राउंडेड टेबल में बिठा दीजिए। तो पाँच लोगों को राउंडेड टेबल में बिठाने के तरीके कितने होते हैं? Factorial four, because circular permutation आता है एन लोगों का एन माइनस वन फैक्टोरियल, तो पाँच लोगों का कितना आएगा? Factorial n minus one factorial four. अब आपके पास देखिए टोटल कितने पोजीशंस खाली है आपके पास। देखो एक ये जगह खाली है, ओके, ये खाली है वन, ये जगह खाली है टू, ये जगह खाली है थ्री, ये जगह खाली है फोर और ये जगह खाली फाइव। अब आपको इस फाइव जगह में से उन दो लोगों को बैठा देना है क्योंकि दो लोग साथ में ना बैठे, बीच में कोई फंसा रहे। So factorial, sorry five P two, so correct answer इसका कितना होगा? Facto four into five P two. तो चलिए इसको सॉल्व कर देता हूँ। फोर फैक्टोरियल, फोर फैक्टोरियल मतलब twenty four into five P two मतलब factorial five upon five minus two यानी फैक्टोरियल थ्री। ओके, तो चलिए किस तरीके से सॉल्व होगा देखिए, थ्री फैक्टोरियल कट जाएँगे, चौबीस तो है ही, और ऊपर पाँच गुणे चार बटेगा चौबीस गुणे बीस, मतलब टोटल आएँगे चार सौ अस्सी तरीके। ये देखिए यहाँ पे दिया गया है, सॉल्यूशन भी दिया, देख लीजिए। Remaining five can be seated in factorial four ways, तो मतलब जो पांच बंदे थे फैक्टोरियल फोर वेज से पहले आप उनको बैठा दो। इसके बाद आपके पास जो जगह बची है ये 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 टोटल पांच जगह बची है, तो पांच में से तीन तरीके से बैठे, पांच में तीन लोग बैठेंगे कितने तरीके से, सॉरी पांच में से दो लोग, five P two, five P two तरीके से, तो आंसर आएगा factorial four multiply by five P two, यही आपका आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। देखिए N C twelve equal to N C eight, भाई बच्चों वाला क्वेश्चन है। N equal to A plus B होता है, अगर N C A equal to N C B होता है तो N equal to A plus B, so A plus B equal to कितना, बारह और आठ बीस हो जाएगा, तो answer N equal to twenty, done. Yes मैं बैक हो गया। ओके आगे चलते हैं। देखिए तो इसका आंसर आ गया। अगला क्वेश्चन देखिए है, how many numbers laying between hundred and one thousand can be formed from the number इतना। अब कह रहा है repetition of the digit allowed, तो भाई मजे की बात है कि यहाँ पर दो तरीके के डिजिट आएंगे, एक आएगा आपके पास में टू डिजिट वाले और एक आपके पास आएंगे थ्री डिजिट वाले। तो दस से लेके एक हज़ार तक के नंबर, तो टू डिजिट वाले थ्री डिजिट वाले। Case one when the number is two digit, तो दो डिजिट के नंबर बना लीजिए। देखिए दो डिजिट वाले, तो दो डिजिट वाले में यहाँ पर कितने दावेदार हो सकते हैं भाई साहब, यहाँ पे नौ दावेदार हो सकते हैं क्योंकि जीरो नहीं आ सकता टू डिजिट में, और यहाँ पे कितने होंगे नौ, तो nine into nine, two digit वाले कितने बन गए एट्टी वन। अब इसके बाद देखिए थ्री डिजिट वाले, तो थ्री डिजिट वाले में यहाँ पर कितने लोग होंगे नौ लोग, यहाँ पे भी कितने नौ लोग और यहाँ पे भी कितने नौ लोग, नाइन नाइन नाइन। यहाँ होने थे टेन मगर जीरो नहीं आ सकता इसलिए नाइन अलाउड होंगे। उसके बाद रिपीटेशन है तो nine into nine into nine, so that is equal to इसके आ गए एट्टी वन और इसके कितने आ गए सेवन ट्वेंटी नाइन होता है। So eighty one plus seven twenty nine add कर दीजिए, आंसर आ जाएगा eight hundred ten is the correct answer.
ओके, अगला question, how many ten digit number can be written by using the digit one and two. बताइए टेन डिजिट के नंबर वन और टू का यूज करते हुए कितने प्रकार से लिखे जा सकते हैं। How many ten digit number can be written by using. देखिए आपके पास हर प्लेस के लिए कितने ऑप्शन है, दो ऑप्शन है, और टोटल आपके पास टेन डिजिट है। ओके, तो हर प्लेस के लिए कितने ऑप्शन है, दो ऑप्शन है, तो दूसरे के लिए कितना, टू, तो टू मल्टीप्लाई बाई टू मतलब टू की पावर टू, और टेन प्लेसेस है तो two into two into two कितने बार, दस बार, तो आंसर होना चाहिए टू की power ten. Let's check correct answer भाई साहब, टू की पावर टेन, क्योंकि आपके पास दस प्लेसेस हैं तो हर प्लेस के लिए दो उम्मीदवार हैं, तो टेन प्लेसेस के लिए आपके पास कितनी चॉइस बनेगी अपने पास, टू, है ना, two to the power ten. Okay, next बात करते हैं, देखिए question number eighteen, everybody in a room shakes hand with everybody else, everybody with everybody else, the total number of handshakes are sixty six, the total number person. तो भाई साहब हर बंदा दूसरे बंदे से हाथ मिलाता है, तो मान लीजिए कमरे में एन लोग हैं, तो एन लोग में से अगर एक दूसरे से हाथ मिलाएँगे तो कितने पेयर्स बनेंगे, एन सी टू कॉम्बिनेशन बनेंगे, और N C two equal to किसके आ रहा है, सिक्सटी सिक्स के आ रहा है, so N C two equal to sixty six. तो एन सी टू को सॉल्व कर लीजिए, N into N minus one upon two into one that is equal to sixty six. यहाँ सॉल्व करके एन की वैल्यू कितनी आ जाएगी, ट्वेल्व आ जाएगी। ओके डन। चलिए अगला क्वेश्चन तो बड़ा मजेदार है भाई, खेल खिलाड़ी से related. The number of the ways in which a team of eleven player can be selected from twenty two player. भाई बाईस हैं और ग्यारह को चुनाव करना है। अब देखो भाई इंक्लूडिंग टू ऑफ देम, मतलब दो लोग तो पक्का खेलेंगे, दो लोग जो हैं उनकी दादागिरी चल रही है, वो लोग पक्का खेलेंगे। तो अब भाई साहब आपको ग्यारह चुनने थे तो ग्यारह तो चुनने के लिए बचे नहीं। अब आप दो लोग पक्का खेलेंगे, इसका मतलब आपको अब कितने सेलेक्ट करने पड़ेंगे, नौ लोग सेलेक्ट करने पड़ेंगे, ठीक है ना। नौ लोग सेलेक्ट करने पड़ेंगे और किसमें से सेलेक्ट करने पड़ेंगे, बीस में से। किसमें सेलेक्ट करने पड़ेंगे, बीस में से, क्योंकि दो लोग तो पक्के हो गए, तो आपको बीस में से ही सिलेक्ट करना है। And excluding four of them. लो भाई मजे की बात, चार लोग खेलेंगे ही नहीं, चार लोग खेलेंगे ही नहीं, मतलब उनको तो लेना ही नहीं टीम में, वो बदमाश लोग हैं, तो चार लोग खेलेंगे नहीं, तो बीस में से चार गए तो बचे कितने, सोलह। तो अब आपको टोटल कितने खिलाड़ी लेने हैं, नौ खिलाड़ी लेने हैं, वो भी कितने से, सोलह में से, तो आंसर आएगा सिक्सटीन सी नाइन। तो कई बार आपको उल्लू बनाने के लिए आप प्रॉपर्टी लगा देता है N C R equal to N C N minus R, आप और ऑप्शन छोड़ करके आ जाते हैं। ओके, तो सिक्सटीन सी नाइन की वैल्यू कितनी होती है, N C N minus R लगा दो तो सिक्सटीन सी सेवन भी होती है। फिलहाल हमारे पास आंसर सिक्सटीन सी नाइन दिया हुआ है, आंसर नंबर थ्री बिल्कुल सही है। ओके, करा क्या देखो भाई साहब, टोटल बाईस खिलाड़ी थे, बाईस में से चार को बाहर निकाल दिया, दो लोग और PERMUTATIONS COMBINATIONS से बाहर हो गए क्योंकि वो खेलेंगे ही खेलेंगे, और नीचे सी इलेवन थे सिलेक्ट करने थे, दो लोग ऑलरेडी सिलेक्टेड हैं। ओके, दो लोग ऑलरेडी सिलेक्टेड हैं भाई, इनको चार को मत बाहर निकालना ऊपर वाले को, नहीं तो कहोगे क्योंकि भाई सिलेक्शन उनका हो नहीं रहा ना, जब उनका हो नहीं रहा तो उनको क्यों लोगे। तो आंसर कितना हो गया sixteen C nine. Well done भाई, अच्छा क्वेश्चन।
अगला क्वेश्चन देखो भाई, in a mathematics paper there are three section containing four, five and six question. तो भाई एक सेक्शन फर्स्ट है, एक सेक्शन टू है, एक सेक्शन थ्री है और सेक्शन ए में फोर क्वेश्चन है, दूसरे में पाँच है, तीसरे में छः है। From each section three question are to be answered in how many ways the selection of the question. कह रहा है कि तीन क्वेश्चन का आंसर दिया जा सकता है हर तरीके में से। तो भाई पहले में से तीन चुन लो, फोर सी थ्री, अगले में से फाइव सी थ्री और फिर सिक्स सी थ्री मल्टीप्लाई कर देंगे क्योंकि सबको अटेम्प्ट करना जरूरी है। Okay, so answer four C three into five C three into कितना बोल दिया मैंने, सिक्स सी थ्री तरीके से आंसर आ जाएगा। देखो फिर, फिर से एक बार मैं क्वेश्चन पढ़ देता हूँ, क्वेश्चन क्या कह रहा है। Okay, in a mathematics paper there are three sections containing four, five and six question respectively. From each section three question are to be answered. In how many ways can the selection of the question can be made. कह रहा है कि बताइए कितने तरीकों से सिलेक्शन बनाया जा सकता है। देखिए यहाँ पे एटलीस्ट नहीं बोला है कि आपको एटलीस्ट करना है। चार, पाँच और छः क्वेश्चन दिए गए हैं। From each section three question are to be answered, आपको तीन का आंसर देना ही है। ओके, तो आप कितने तरीके से आंसर दे सकते हो, पूरे पेपर से तीन का आंसर नहीं देना, ईच सेक्शन से। तो पहले में चार क्वेश्चन से तीन का सिलेक्शन करो। Okay, so four C three कितना होता है, फोर ही होता है। अगले में फाइव सी थ्री, तो five into three into two और नीचे थ्री इंटू टू हो जाएगा। Okay, and six C three यानी six into five into four और नीचे three into two into one हो जाएगा। चलो तो थ्री इंटू टू से कैंसिल हो गया ये, टू से, अ, टू से कितने बार कैंसिल हो गया, टू बार कैंसिल हो गया, और कोई बच गया, हाँ थ्री बच गया, थ्री से टू बार कैंसिल हो गया। देखिए तो फोर फाइव जा ट्वेंटी, ट्वेंटी टू जा फोर्टी, फोर्टी फाइव जा दो सौ और दो सौ गुणे दो। भाई साहब कुछ गलती हो रही है यहाँ पे, देखो कुछ पक्का मिस्टेक हो रही है, आंसर नहीं आ रहा अपना। एक बार फिर से कर देता हूँ मैं, यहाँ पे सॉल्व कर देता हूँ। देखो four C three into five C three into six C three, मसला क्या है भाई, हमको लेने हैं four C three into five C three, four C three into five C three into six C three, ठीक है ना। <clears throat> Okay, four C three into five C three into in how many ways can selection of question, selection बोला मतलब परमुटेशन नहीं लगेगा, कॉम्बिनेशन लगेगा। तो फैक्टोरियल फोर, चार को तीन बार कम करना है तो चार गुणे तीन गुणे दो और नीचे तीन गुणे दो गुणे एक, ये चलेगा। इधर पाँच गुणे चार गुणे तीन और इधर भी है तीन गुणे दो गुणे एक, and here it will be six multiply by five into four and here three into two into one, three two ज़ा सिक्स, थ्री टू ज़ा सिक्स, सिक्स से सिक्स कैंसिल कर दिया और थ्री टू जा से थ्री टू जा भी कैंसिल कर दिया। ओके, हम्म, चलो टू टू ज़ा फोर कर दो भाई, और थ्री से थ्री भी कैंसिल कर दो। अब आराम से जो जो बच गया वो लिखते जाओ। देखो इधर टू बच गया है, इधर फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी बच गया है, इधर फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी बच गया, तो ट्वेंटी ट्वेंटी ज़ा four hundred and four hundred to ज़ा एट हंड्रेड आ गया आंसर। मिस्टेक दूर हो गई। करेक्ट आंसर कितना, एट। अरे भाई दो आ रहा है यार, हाँ सही है ना, तो दो मतलब ऑप्शन नंबर टू मतलब eight hundred. Right right right, मजा आ गया। अगला क्वेश्चन देखो भाई, मजेदार question twenty one. There are ten lamps in a hall, each of them can be switched on independently, the number of hall in which be light hall can be illuminated. कह रहा हॉल को जगमग करने के तरीके। भाई टोटल टेन लैम्प्स है, टोटल टेन लैम्प्स है, तो आप एक लैंप जला के भी कर सकते हो, दो लैंप जला के भी कर सकते हो। तो आपके पास टोटल दो कितने लैंप है, दस लैंप है। तो टेन सी वन जलाओ, टेन सी टू जलाओ, टेन सी थ्री जलाओ, लिया आप दस लैंप के दस जला दोगे तो भी हाल जगमग हो जाएगा। ओके, और आपको पता है कि एन सी वन से लेकर के अगर आप एन सी एन तक जोड़ते हो तो आंसर इक्वल टू होता है two to the power n minus one. तो यहाँ पर कितना आएगा, two to the power ten minus one, two to power कितना टेन होता है, दस सौ चौबीस में से एक गए, बोलो कितना हुआ, वन जीरो टू थ्री। वाह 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 भाई मज़ा आ गया। So one zero two three is the answer. Concept देख लीजिए, आंसर में भी यही लगा हुआ है। जाने माने क्वेश्चन है बिल्कुल जो आते ही रहते हैं। आओ भाई question number twenty two. In how many ways can 21 English books and 19 Hindi books can be placed in a row so that Hindi books are together? कह रहा है कि 21 इंग्लिश की बुक्स हैं और 19 किसकी बुक है, हिंदी की बुक्स हैं। कह रहा रो में रखना है जिससे कि हिंदी की बुक साथ में रहे। अरे भाई अगर आपको हिंदी की बुक साथ में रखना है तो सबको एक बंडल में कर दो। तो 21 बुक्स के बाजू में हिंदी की सारी बुक्स आपने रख दी हैं, ओके, 19 बुक्स रख दी हैं आपने, तो टोटल इनको सबको बंडल में आपने बांध दिया। ओके, टोटल तो कितनी हो गई, टोटल 22 हो गए। टोटल आपके पास कितने हो गए, 22 हो गए एक तरीके से। कैसे करने का मतलब क्या, देखिए 21 बुक्स आपकी किसकी हैं, इंग्लिश की हैं, और आपने ये 19 बुक्स आपकी हिंदी की हैं आपने साथ में रख दी, तो टोटल एक बंडल इसको मान लिया, तो 21 प्लस 1 कितना हो गया, 22। तो कितने तरीके होंगे, factorial 22, factorial, uh, 22 multiply by, wait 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 wait, in how many ways can 21 English books and 19 Hindi books can be placed in a row such that no two Hindi books are together. ओ हो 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 हो, no two Hindi books are together कह रहा है कि मतलब कोई भी हिंदी की बुक साथ में ना हो। तो टोटल केसेस में से टोटल माइनस टुगेदर के केसेस आप माइनस कर दीजिए तो साथ ना आने के केसेस आ जाएंगे। तो टोटल केसेस देखिए कितने होंगे, फैक्टोरियल टू, फैक्टोरियल 22 और अंदर की इनकी धमा चौकड़ी Factorial 22 multiply by factorial 19, ये हो गए इसके कौन से केस, टोटल केसेस। ओके, अब इन टोटल केसेस में से उन केसेस को माइनस कर दो जिसमें वे, सॉरी ये टोटल केसेस नहीं है, वे साथ वाले हैं, और टोटल केसेस आपके पास कितने बचेंगे, टोटल केसेस आपके पास यदि 21 प्लस 19 कर देंगे तो 21 प्लस 19 आप कर दीजिए तो आपके पास में 9 plus 1 10 and 2 plus 1 3, factorial 30। Okay, तो फैक्टोरियल 30 में से आप फैक्टोरियल 22 इंटू फैक्टोरियल 19 माइनस कर दीजिए, यही आपका आंसर आ जाएगा। और आंसर क्या आ रहा है भाई, आंसर ऑप्शन नंबर 1 आ रहा है, मतलब 1540। ओके, ऑप्शन आ रहा है आपका 1540। चलिए, तो ये आपका टोटल, एक मिनट मैंने जोड़ा गलत तो नहीं है, बिल्कुल गलत जोड़ा है। देखिए 21 और 19 बुक्स जो आती हैं उसका वैल्यू 40 फैक्टोरियल होगा, 40 किताबें हुई ना, वही तो भाई, तो कितना हो गया फैक्टोरियल 40। तो फैक्टोरियल 40 में से आप जो है 22 का फैक्टोरियल एक तरफ <clears throat> और 19 का फैक्टोरियल एक तरफ, इसको माइनस कर देंगे तो आपके पास में टोटल आंसर आ जाएगा। चलिए तो डन, ये क्वेश्चन हो गया। ओके, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, find the number of positive integer greater than 6000, greater than 6000 and less than 7000 which are divisible by 5। मतलब 6000 से बड़े और 7000 से छोटे। तो आपको ये पता है कि जो 4 डिजिट आएगा वो 6 आएगा हर हालत में, और बीच में 2 डिजिट आएंगे। और यहाँ पर देखिए 5 से डिवाइड हो तो 2 कंटेंडर यहाँ पे आएंगे, या तो 0 आ सकता है या तो 5 आ सकता है। ओके, मतलब इस प्लेस के लिए कितने दावेदार हैं, 2, बट एट ए टाइम कोई एक ही आएगा। चलिए तो 2 तो फिक्स हो गए हैं, यहाँ पर कितने दावेदार बचे 8, और यहाँ पर कितने बचे 7। चलिए चेक कर लेते हैं। ओके यस, तो बिल्कुल सही है हमारे पास। देखिए इसकी प्लेस तो आपने फिक्स कर दी, तो ये फर्स्ट प्लेस में 1000 प्लेस में 1 हो गया, और 100 प्लेस में कितने आएंगे 8, यहाँ पे आएंगे 7, तो 1 इंटू एट इंटू सेवन और मल्टीप्लाई बाई कितना 2, तो करेक्ट आंसर कितना हो गया 112। आठ गुणे सात छप्पन और छप्पन गुणे दो कितना होता है 112। So total how many, how many, how many digits, uh, words are, uh, numbers are there, 112 number जो होंगे जो डिवाइड होंगे। डन। ओके, चलिए अगला है ग्रुपिंग का क्वेश्चन। देखिए क्वेश्चन करा है 18 mice were placed to in experimental groups and one control group with all group equally large, equally large group है, how many ways can these mice be placed into the 3 groups. भाई बता दी भाई ने बात की कितने ग्रुप्स में तोड़ना है, 3 ग्रुप्स में। सो फैक्टोरियल 18 टोटल माइस, अब 3 ग्रुप में करोगे तो हर ग्रुप में कितने चूहे आएंगे, 6 आएंगे, तो फैक्टोरियल 6 आएंगे और की पावर कितना कर दीजिए, 3 कर दीजिए, क्योंकि जितने इसका फॉर्मूला होता है factorial n upon factorial r की power m. Okay, factorial r मतलब एक ग्रुप में जितने होते हैं कि पावर एम मतलब टोटल नंबर ऑफ जितने ग्रुप्स बनने हैं उसका आता है। तो इसका आंसर होना चाहिए बी ऑप्शन, यानी कि 2 होना चाहिए, करेक्ट आंसर है। सो इसका आंसर नोट कर लीजिए आप लोग, फॉर्मूला भी, total arrangement upon equally likely arrangement. Okay, total arrangement upon equally likely arrangement. तो टोटल अरेंजमेंट कितने हैं, फैक्टोरियल 18 और अपॉन में इक्वली लाइकली कितने, छः छः के बनेंगे तो फैक्टोरियल छः, फैक्टोरियल छः, फैक्टोरियल छः। ओके, तो इस तरीके से इसका आंसर आप निकाल सकते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट ये कंसेप्ट है। सो ओके गाइज, आज की क्लास यहीं पर फिनिश करते हैं। आई होप आप लोग को ये लेक्चर बहुत पसंद आया होगा, परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन का with full speed. So done, आज की क्लास यहीं पर, अ, फिनिश होती है। आप लोग का बहुत बहुत महत्वपूर्ण कीमती यूजफुल टाइम देने के लिए धन्यवाद। जरूर कमेंट कीजिएगा वीडियोस कैसे लगे हैं, मजे आए कि नहीं आया। Thank you so much. जय हिंद, जय Bharat. This is lokesh sir signing off.